चलिए आज कुछ अलग करते हैं। आप लोग सोच रहे होंगे क्या आज सब्जियां फ्राई नहीं होंगी? <laughs> ऐसा नहीं होंगी, लेकिन कहीं और होंगी। तो मेरा कहना ये है कि क्या कभी आपने ट्राई किया है ग्रिलर में सब्जियों को फ्राई करना? मुझे लगा चलो करके देखते हैं यार, वही रोज़ पैन पैन पैन। तो मेरे दिमाग में आया कि चलो इसी पे कर लेते हैं ना। मैंने यहाँ पे वही अनियन, कैप्सिकम, कैबेज, कैरेट सब डाल दिए और वो भी बटर में। लेकिन पता है इसमें क्या हुआ, जब मैंने डाला रखा तो अच्छा खासा ना, मतलब जितना मुझे चाहिए थी कि मतलब होनी चाहिए वेजीज पकी हुई, उतनी पक गई थी। लेकिन टाइम लग रहा था बहुत और डर भी लग रहा था कि ख़राब ना हो जाए, लेकिन ख़राब नहीं हुआ, वो अच्छे से पक गया। उसके बाद ना मैंने इसको अलग पैन में निकालना पड़ा मुझे, क्योंकि कुछ मिल नहीं रहा था। तो मैंने कहा चलो यार पैन में मिला लेते हैं। मिलाना था मुझे चिली फ्लेक्स और उसके पीछे पीछे जो आता है ब्लैक पेपर, <laughs> फिर उसके पीछे पीछे नमक, इन सबको मिलाने के बाद ना मैंने वही रोटी ली ना, लगाई तंदूरी मेयो, नहीं है तो सॉस लगा लेना, फिर वही वेजीज रखी, उसके ऊपर टमाटो केचप, चिली सॉस और साथ में मेयो। अब इसको ना बिल्कुल टाको स्टाइल में पैक कर दिया है, जिसमें कि ये टाको बेल्स लगे, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं टाको बेल्स से हम अपना कंपैरिजन कैसे कर सकते हैं कि घर की चीज़ तो घर की होती है। तो भाई यहाँ पे क्या करना है ना, मैंने फिर से ग्रिलर में डाला क्या, वही बटर और उसके बाद ना वही टाको और <laughs> उसके बाद ना इसको अच्छे से ग्रिल कर लिया। तो मतलब देखो क्या है ना, मेरा ग्रिल में बर्गर वर्गर रख के ना थोड़ा लूज सा हो गया है, मतलब उस पर लाइन जल्दी पड़ती नहीं है, लेकिन चलो ठीक है, चल रहा है चल रहा है। तो यहाँ पे ना ये अच्छे से लेकिन ग्रिल हो गया है और काफ़ी मज़ेदार भी है, मतलब खाने में तो गज़ब ही है यार। मैंने दो बनाए थे, मुझे लग रहा था कि यार इतनी भूख लग रही है, दो तो मैं खा ही जाऊँगी, लेकिन जैसे ही मैंने ये खाया ना तो ये खा के ही पेट भर गया। चलो कोई नहीं, एक काम आएगा, रात में खाऊंगी आराम से मज़े से। तो आप भी बनाओ, खाओ पियो, मज़े करो और खुश रहो।